तो हेलो गाइज वलकम बैट वादर यूडियो गाइज आज में जो है ना वीव वी 29 यह फोन लेटेस लॉच है इसका जो कैमरा का लेवल है कैमरा क्वालिटी है उसको मेजर करने के लिए कैमरा में क्या इंप्रूमेंट किये गए है लू लाइट में डे लैट में आइडिया लग जाए कि वीडियो क्वालिटी कैसी है फ्रंट कैमरा की डे लैट में नौर्मल पोट्रेट सेल्फीज लो लाइट में फैक्ट क्योंकि वी 27 क्यामरा क्वालिटी क्या आपको देखने को लग रहा था पर इसमें कुछ इंप्रूमेंट किये है हाला कि इस बार करना और सब्सक्राइब करना पड़ता है कि वीडियो बनाने के लिए तो फटा फटा सब्सक्राइब करना सब्सक्राइब करना सब्सक्राइब वो आपको वी 29 का यहां पर देखो कि आपको अच्छी है यहां पर कलर टोनिंग भी काफी हतक नेचुरल तो नहीं बोलेंगे थोड़े से बूस्टेड है बड़ काफी अच्छी निकल के आती है यहां पर भी देखोगे आप नोटिस का इसका आपको कलर देखने को लग रहा ह वी 29 थोड़े से कुलर्ट टूर्ट है वी 29 वाम टॉन क्लिक करता है और सामसंग कूल टॉन की तरब रहता है लेकिन जो ग्रीन टॉन आपको देखने को मिल दाना दोने फोन में थोड़े से कलर बूस्ट करते हैं यह आई प्लेजन कलर है आपकी चॉइस को बार डिबन करता है बिल्कूल आपको रेड निकाल के देता है यह तो थोड़े से एश टॉन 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 जो आपको देखने को लगा ना मुझे वे 29 की यहाँ पर नैचुरल देखने को लगी काफी हद तक डेलाइट में जो है वी 29 के पिक्चर काफी अच्छी हा थी as compared to as 23 वहीं यहाँ पर नोडिस करोगे अगेन इसकाई के क्लर जो है थोड़े से बूस्टेड है थोड़े तो चेंज भी है वे 29 कुलोश टू रियालेटी पिक्चर काफी है तक यहाँ पर किलिक कर रहा है देलाइट में लेकिन जब मैं चलूंगा अगेन थोड़े से जूम करते हैं तो लाइटिं थोरा से यहां पर डिफ्रेंस देखने को लग रहा है एक बड़ यहां पर मैं जूम करता हूं तो जूम करने को आप देखोंगे जो मेरा पैंट है न एक पूजर को अच्छे से यहां पर मिंटिन किया वह वहीं वी 29 ने एक पूजर को थोड़ा सो ओवर एक्पोज किया इस काफे अच्छी निकल के आती आप आपको ऐसा बिल्कुल भी फील नहीं होगा कि यह टेली फोटो क्यामरा से लिया गया है एक ट्री में आपको डेडिकरेट टेली फोटो क्यामरा मिलता है टेन मेका पिक्सल का त्रिया उप्टिकल जूम तो यहां पर देखोंगे अगें ड जो आपको क लरा देखेंगे यहां पर यहां पर अगें ट्रीन कहरें है टो एक रहे है यहां तो आपको अच्छे देखने को लरहा है लेकिन यहां पर आगेन थोड़ा से स्कीन टोन का फरक आपको देखने को मिलता है जब हम लोग डारेट सनलाइट में पिक्चर क्लिक करते हैं तो 23 स्रीज में आपको रेट टोन देखने को मिलते हैं वहीं V29 में थोड़े से कुलेक्टू रियालेटी है वह थोड़े वाम है प आप 4K वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो 60fps तक एंड वी 27 से आप 4K 30fps एंड एंड एज 23 से रिकॉर्ड कर सकते हो 4K 60fps सनलाइट अपोजिट है तो यहां पर अपोजिट सनलाइट में आप फिलर्स वगर यहां पर देख सकते हो और इसकाई का जो यहां पर कलर है वह आपको थ सनलाइट जो है बिल्कुल मेरे पीछे है एक बार तो यहां पर एक बार जो है पिक्चर क्वालेटी आप यहां पर नोटिस कर सकते हो एक बार भाग के मैं चेक करता हूं हुआ है कि वीडियो क्वालेटीक आपको आइडिया यहां पर लग गया होगा किसकी वीडियो जादे हैं श्टेवल देखने को लग रही है okay अप यहां सैल्फी की बात करेंगे दोने फ़ोन के प्रन्ट कैमरा से आपको अच्छी आप यहां पर क्लिक कर सकते हो वेटीन में आपको मिलता 50MP का सेलफी कैमरा, अगैं S23 में आपको मिलता 12MP कैमरा, यहां पर देखो, S23 की जो सेलफी मुझे काफी अच्छी लगी है, देखने को, आपको इस कलर टोनिंग वगदर काफी है, तक नैचुरल है, वहीं आपको थोड़े से ओवर कॉंटरसी फील होता है, कभी क आपको सेलफी भी हो, V29 की बड़ सेलफी काफी अच्छी निकल के आती है, अगैं यहां पर भी आप नोटिस कर सकते हो, डायट सेलफी में, यहां पर तो S23 की सलफी मुझे काफी अच्छी लगी, आपको जो बैक्राउंड बलना है, काफी है तक नैचुरल भी है, काफी है नैचुरल यहां पर पिक्चर किलिक किया है, वहीं आपको अपोजिट सनलाइट में, V29 की सलफी जो है थोड़ी से ओवर कॉंट्राइट, थोड़ी से स्कीन टोन जो है तोड़ी से फेरेड लगते हैं, अब यहां पर देखो, सनलाइट बिल्कु डिरेक्ट आरे थी फेस प थोड़ी से यहां पर बेटा साफी निकाल के दे रहा, एस केंपे टो यह वह वीडियो में रिकॉट कर रहा हूं, दोनी फोन की फ्रन कैमरा से, 1080p 60fps पर दोनी फोन की फ्रन कैमरा से, 4K वीडियो रिकॉट कर सकते हो, बट आपको V29 में मिल जाएंगे, आपको 4K 30fps, एन S23 मे वीडियो कॉलिटी काफी मुझे अच्छी लग रही है, बैक्डाउन कलर भी काफी मूटेट है V29 में, अगेन यहां पर सनलाइट बिल्गू डायरेक्टार यह फेस पे, तो आप यहां पर नोटिस कर पा रहे हो, बट प्राइस को देते हो यह बलेम नहीं करूंगा, V27 की व अच्छे तो दोने की नहीं है, बट V29 के जो कलर से हैं, आपको थोड़े से कुले से चेंज है, सैमसंग जो है ना ना नेचला प्रिक्चर को बिल्कुल भी थोड़े से बूष्ट करता है, नेचला प्रिक्चर आपको बिल्कुल भी निकाल के नहीं देता है, तो चलिए में ही मालूम परती है कि कैमरा का क्या कॉलिटी है, अब देखो यहाँ पर बिल्कुल भी लो लाइट थी, एक्स्ट्रीम लाइट थी, यहाँ पर देखोगे, दोनों ही फोन आटो नाइट सिफ्ट करता है, नाइट मोंड और फोने के बावजूद भी यहाँ पर, आप आप और नाइट मोंड आटो सिफ्ट ते अच्छे का से पिचर क्लिक कर सकते हो, यहाँ पर देखो, एक्स 23 की पिक्चर तो काफी अच्छी है, एक पुटर वगरा डिटल काफी अच्छी है, लेकिन वी वो वी 29 का जो मुझे पिक्चर देखने को लगा ना, मुझे काफी गरदा लगा है, इस स्प्राइज में आपको कोई भी ऐसा फोन देखने को नहीं मिलेका, जो नाइट मोड इतना च्छे है, आप अप्टिमाइज करके निकाल करता हो, दिख रहा है, वट एस कंपेर टू यहाँ पर देखो, एक्स 23 वी 29 ने काफी यहाँ पर काम किया हुआ, देखत सेल्फी की बात करेंगे यहाँ पर, तो नाइट मोड दोनी फोन में आउन है, अब यहाँ पर सेल्फी एस 23 की बेटर है, बट प्राइस को देखते हुए मैं, वी 29 की मैं यहाँ तो तरीफ करूँ क्योंकि यहाँ पर जो है इस प्राइज में आपको कोई भी ऐसा फोन देख तो यहाँ पर देख पाड़े हो कि, एस 23 की पिक्चर काफी अच्छी है, एक पूज़र वगर यहाँ पर वेले में टेंड है, स्कीन टून काफी है तक नाच्रल है, पिक्चर में डिटेल्स, कलर टोनिंग अच्छे से में बैक्ग्राउंड में जो आपको हाइलाट देखने काफी अच्छे से यहाँ पर मेंटेंड भी है, इसकीन टून भी काफी है तक आपको नाच्रल देखने को लगर आज़ा पिक्चर को मैं जूम करूंगा, तो यहाँ पर देख पाड़े हो कि, पिक्चर में अगर डिटेल्स, स्कीन टून, कलर टोनिंग, एस 23 में बैटर में तो लो लाइट में S23 का कैमरा यहाँ पर बेटर निकाल कर देता है आपको पिक्चर, प्राइस का डिफ्रेंस देखते हो है, मैं बिल्कुल भी यहाँ वी 29 को बिलेम नहीं करूंगा, वी 29 के इस प्राइज में काफी च्छे मुझे कैमरा लगा है लो लाइट के हिसाब से, इस प्राइज में कोई अधर ब्रैंड आपको देखने को नहीं मिलती है, जो लो लाइट में इतना खतरनाग पिर्चर निकाल कर देए आपको, तो गाईज आज के लिए इतना ही काफी, I hope कि मैंने सारा टॉपिक, सारे डाउट का सारे कन्फिजन मैंने क्लिर कर देंगे इस एंध।